Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आप एयरपोर्ट में जॉब करना चाहते हैं या फिर एयर इंडिया में एयरलाइंस में जॉब करना चाहते हैं तो आप सभी कैंडिडेट के लिए एक बेहद ही अमेजिंग अपॉर्चुनिटी है। आप सभी के लिए एयर इंडिया की तरफ से यहाँ पर नई वैकेंसी रिलीज़ की गई है जो कि टोटली परमानेंट जॉब की है और ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल सभी एलिजिबल है। तो चलिए डिटेल में बात करते हैं कौन कौन से ट्रेड के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन से ब्रांच एलिजिबल होने वाले हैं, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन होता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, ए टू जेड प्रोसेस बात करूंगा। तो जितने भी ITI, Diploma और डिग्री जो स्टूडेंट वीडियोस को देख रहे हैं, वीडियोस को ध्यानपूर्वक देखना ताकि आपकी सारी डाउट क्लियर हो सके और कोई भी यहाँ पर चीज़ें मिस ना कि फॉर्म कैसे भरनी है, किस प्रकार की ये जॉब है, क्या काम करना पड़ता है, सब कुछ यहाँ पर मैं स्टार्टिंग से बताऊंगा। ओके गाइस, स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। आगे बढ़ने से पहले चैनल पे नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियोस को लाइक करके आप सभी कैंडिडेट अपना ट्रेड अपना ब्रांच भी ज़रूर कमेंट कर लेना। ओके, चलिए आगे आते हैं। तो गाइस ये है आपका नई वैकेंसी जो कि जब लेटेस्ट ही रिलीज़ की गई है। नोटिफिकेशन 27 दिसंबर 2023 यानी जस्ट ही नोटिफिकेशन निकाली गई है। एयर इंडिया की ये न्यू जॉब्स अपॉर्चुनिटी है। अप्लाई करने के लिए कौन-कौन के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं देख सकते हैं। ये जो वैकेंसी रिलीज़ की गई है exercise at a Surat airport, यानी कि जितने भी कैंडिडेट का जॉब लगेगा ना वो सूरत में आपकी जॉब लगेगी एयरपोर्ट में। इसका हेडक्वार्टर जो होता है आईजीआई हेडक्वार्टर होता है, यानी कि Indira Gandhi national international airport जो न्यू दिल्ली में है ना, उसी का हेडक्वार्टर है। बट उससे कोई मतलब नहीं, आपको सूरत में जॉब लोकेशन मिलेगी, बस इतना आपको ध्यान रखना है। चलिए पोस्ट की मैं बात करूं अलग-अलग पोस्ट पर, तो सबसे पहली पोस्ट निकल के आती है डिप्टी टर्मिनल मैनेजर की एक पोस्ट है, ड्यूटी ऑफिसर की दो पोस्ट है, जूनियर ऑफिसर पैसेंजर में छः पोस्ट है, जूनियर ऑफिसर टेक्निकल में तीन पोस्ट है। नेक्स्ट है कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव, टोटल तेईस है, ये अच्छी पोस्ट है। उसके बाद है जूनियर सर्विस एग्जीक्यूटिव में ये छत्तीस पोस्ट है। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव में, इसमें टोटल दस है, ये भी वैकेंसी ठीक है। यूटिलिटी, यूटिलिटी कैम जो एजेंट कम ड्राइवर होता है आपका, रैंप ड्राइवर बोलते हैं इसे, सात पोस्ट पर वैकेंसी है। हैंडीमैन की वैकेंसी है इसमें ट्वेंटी फाइव। सिर्फ ITI, Diploma और डिग्री के कैंडिडेट नहीं, अगर आप यहाँ पर टेंथ पास भी किए हुए हैं तो भी आप इस फॉर्म को बेझिझक और बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। इसकी इंटरव्यूज़ के माध्यम से सिलेक्शन होगा, कोई भी यहाँ पर एग्जाम नहीं होता है। जितने भी कैंडिडेट हैं, सीरियल नंबर आप देख सकते हैं एक से लेकर आपका जो छः तक है, आठ जनवरी नौ जनवरी को आपका इंटरव्यू कंडक्ट होगा। नेक्स्ट आपका है आपका सात से लेकर आठ तक, इसकी दस जनवरी और ग्यारह जनवरी को होगा। नौ और दस वाली जो पोस्टें हैं बारह जनवरी एंड तेरह जनवरी दो हज़ार चौबीस को होगा। याद रखना, वेन्यू आप देख सकते हैं सूरत इंटरनेशनल एयरपोर्ट, यही आपका रूम है, यहीं पर आप सभी कैंडिडेट के लिए इंटरव्यू कंडक्ट की जाएगी।
यहाँ पर बताया जा रहा है कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। मेल एंड फीमेल सभी कैंडिडेट एलिजिबल हैं। एज अ ये जो वैकेंसी है गाइस एफटीसी के बेस पे होती है। एफटीसी यानी कि fix term contract for three year, तीन साल की जॉब है। घबराने की ज़रूरत नहीं है, तीन साल के बाद आपको एयरपोर्ट वाले कभी नहीं निकालेंगे, क्योंकि इनका विज़न ही होता है इस तरह का एफटीसी के बेस पे ही जॉब रखते हैं। एफटीसी करते हैं, फिर एफटीई करते हैं, तो इस तरह करके तीन साल, दो साल, फिर तीन साल, इस तरह का रिक्रूटमेंट प्रोसीजर एक्सटेंड किया जाता है गाइस। ओके, तो आप सभी कैंडिडेट के लिए यही अपॉर्चुनिटी है। अब अलग-अलग पोस्ट वाइज मैं बताऊंगा, क्योंकि जितनी सारी पोस्टें हैं कहीं ना कहीं आपकी एक्सपीरियंस की ज़रूरत होगी। सबके लिए नहीं है यार, कोई जो हाईली पोस्ट है ना उसके लिए एक्सपीरियंस है। जैसे डिप्टी टर्मिनल मैनेजर ग्रेजुएट के लिए वैकेंसी है, साठ हज़ार इसमें सैलरी मिलेगी, मोस्टली इसमें एक्सपीरियंस मांगी जाएगी। उसके बाद डिप्टी ऑफिसर, इसमें भी ग्रेजुएट मांगी गई है, बत्तीस हज़ार दो सौ सैलरी रहेगी, एज काफ़ी अच्छा रहेगा आपका इसमें। नेक्स्ट है जूनियर ऑफिसर, जो आपका पैसेंजर्स के लिए है, इसमें रखा गया है ग्रेजुएट होनी चाहिए, प्लस नौ ईयर की एक्सपीरियंस, अट्ठाईस हज़ार दो सौ सैलरी आपको मिलेगी। टेंशन लेने का उससे आपको मतलब नहीं है। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट निकल के आ जाती है। अब इस पर ध्यान देना जितने भी ITI diploma degree student है, ये जो वैकेंसी है जूनियर ऑफिसर टेक्निकल की रिक्रूटमेंट है। तो फुल टाइम आपने इंजीनियरिंग कर रखी हो, mechanical, automobile, productions, electrical, electrical electronics या फिर कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में, तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर एच एम बी या फिर एल एम बी, अगर आपने L M B H M B कर रखी है तो ट्वेल्व मंथ का आपका प्रोडक्शन जो होता है, एच एम बी का लाइसेंस है, मिनिमम हैवी मोटर व्हीकल का लाइसेंस आपका होना ज़रूरी है। सैलरी कितनी, अट्ठाईस हज़ार दो सौ। बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, लाइसेंस का एक वैल्यूज़ होता है। अठारह से अट्ठाईस साल एज लिमिट है। रिलैक्सेशन यहाँ पर भी आपको यहाँ पर दी जाएगी O B C and S T S C वालों को, जो गवर्नमेंट में आपको दी जाती है। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव के लिए। तो इसमें जो आपको सैलरी मिलने, इसमें जो कैंडिडेट अप्लाई करने वाले हैं ग्रेजुएट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। अदरवाइज आपने Diploma कर रखी हो एयरलाइन में, सर्टिफिकेट कोर्सेज टाटा जो करवाती है, Tata U F T double A या फिर L double E double L double D sorry L A T A, यही कैंडिडेट यहाँ पर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं जो आपका डी आर डी ओ करता है, आई मीन टाटा करती है एयरलाइन फॉर Diploma स्टूडेंट। तेईस हज़ार छः सौ चालीस रुपये सैलरी मिलेगी, यहाँ पर भी अट्ठाईस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Next recruitment junior customer service executive, इसमें ट्वेल्थ पास मांगी गई है और यहाँ भी आपने एयरलाइन से Diploma, एयरलाइन की सर्टिफिकेट आपका एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। अठारह से अट्ठाईस साल एज लिमिट, बीस हज़ार एक सौ तीस रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट जो निकाली गई है रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव की। रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव यहाँ पर Diploma के कैंडिडेट बेझिझक अप्लाई कर सकते हैं। Mechanical, electrical, production, electronics, automobile, तो ये ऑलमोस्ट देख सकते हैं लगभग पाँच ब्रांच वालों को मौका मिला है अप्लाई करने के लिए। फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है आपकी।
बस थ्री ईयर की Diploma आपके पास होनी चाहिए सर्टिफिकेट, और ये सारे ब्रांच थी। नेक्स्ट आपने Diploma नहीं किया है तो आपने ITI कर रखी है तो ITI के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। अब ITI के कौन-कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं देख सकते हैं, mechanic, motor vehicle, auto electrician, air conditioning, diesel mechanic, bench fitter, welder, industrial painter, painter, RNEC के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, welder candidate apply, mechanic, auto electrical vehicle, उसके बाद electrical and electronics, electronic mechanic. तो ये सारे जो ट्रेड का मैंने नाम लिया है वो सारी ट्रेड कैंडिडेट एलिजिबल है। बट एक चीज़ का ध्यान रहे, हिंदी, इंग्लिश या फिर लोकल लैंग्वेज, कोई सा भी एक लैंग्वेज आपको आना चाहिए। ओके, हिंदी भी आती है चलेगा, इंग्लिश भी आती है चलेगा, आपका टेंथ में सर्टिफिकेट में होना ज़रूरी है। प्लस ये एक चीज़ का ध्यान रहे कि ITI plus NCTVT, ITI with NCTVT मतलब ITI प्लस आपका एनईसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, एनसीवीटी का, यानी कि आपके पास अप्रेंटिसशिप होना बेहद ज़रूरी है अगर आप इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो। सैलरी कितनी मिलेगी? तेईस हज़ार छः सौ चालीस रुपये सैलरी मिलेगी, अठारह से अट्ठाईस साल एज लिमिट है। अगर आप मैकेनिक मोटर व्हीकल ट्रेड से बिलोंग करते हैं, यानी कि हैवी मोटर वाले अप्लाई करना चाहते हैं, तो एचएमवी का लाइसेंस होना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि ट्रेड टेस्ट में ये काम आएगी गाइस। ओके, तो जो मैंने ट्रेड का नाम लिया है याद रखना, वो सारे कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका यूटिलिटी एजेंट रैम्प ड्राइवर, इसमें टेंथ पास के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एचएमवी का लाइसेंस, बीस हज़ार एक सौ तीस रुपये सैलरी, यहाँ पर भी अट्ठाईस साल एज लिमिट होगी। नेक्स्ट जो सबसे ज़्यादा पोस्ट है हैंडीमैन की या फिर हैंडी वीमेन की, इसमें ओनली टेंथ पास के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, but must read and understand English language, आपको बोलना समझना पढ़ना आना चाहिए। अगर आपको लोकल लैंग्वेज आती है तो आपको डिजायबल यहाँ पर क्या है कि आपको प्रेफरेंस मिलेगी। सत्रह हज़ार आठ सौ पचास रुपये सैलरी, अट्ठाईस साल एज लिमिट है, तो टेंथ वाल वालों के लिए भी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जिस भी दिन आपको इंटरव्यू के लिए जाना है आपको फॉर्म ले जाना होगा। फॉर्म मैं बता देता हूँ कि आ, कौन सा फॉर्म है। आपको ये फॉर्म दिखाई दे रहा है ना, इस तरह की ये बायोडाटा की फॉर्म है। फॉर्म आपको फिलअप करनी होगी और जहाँ पे इंटरव्यू हो रहा है ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर विजिट करना होगा गाइस। ओके, तो जितने भी कैंडिडेट हैं यहाँ पर आपको लगता है कि आप वॉक इन इंटरव्यूज़ के लिए जा सकते हैं, बट इसके लिए एप्लीकेशन चार्ज देना पड़ता है जो कि पाँच सौ रुपये। एक चीज़ का फोकस रहे। ओके, तो तब सारे कैंडिडेट जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं यानी जाना चाहता है, पाँच सौ रुपये का आपको क्या है कि डीडी बना के ले जाना होगा, डिमांड ड्राफ्ट बना के, तभी आप इंटरव्यू में बैठ पाएंगे। तो इसका यही रूल्स है। ऐसा आप देख सकते हैं अलग अलग बेस पे जो वैकेंसीज निकाली गई है। इंटरेस्टेड हैं तो ही जाएं, सभी कैंडिडेट को जाने की ज़रूरत उतना है नहीं। ओके, तो कैसे लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा, यूजफुल लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम चैनल SUCCESS DILIP पे मिल जाएगी और फॉर्म वाली भी कि फॉर्म कैसे इसकी भरनी है। ओके, तो जाओ जाकर अप्लाई ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।